सब्सक्राइब कीजिए वैदिक ज्योतिष चैनल को और साथ ही बेल आइकन भी दबा दें ताकि नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय संतोषी माँ। दोस्तों, स्वागत है आपका वैदिक ज्योतिष में। जानते हैं आज क्या कहती है आपकी राशियाँ, कैसा रहेगा आपका दिन, ग्रह गोचर की स्थिति आपके आज के दिन पर क्या असर डालेगी, जानेंगे इस वीडियो में। शुरुआत करते हैं आज के शुभ विचार से। दूसरों की गलतियों से सीखें। आप कभी इतना लंबा नहीं जी सकते हैं कि सारी गलतियां खुद करने का मौका मिले। समस्याओं की अपनी कोई साइज नहीं होती, वह तो सिर्फ हमारी हल करने की क्षमता के आधार पर छोटी और बड़ी होती है। भीड़ हमेशा उस रास्ते पर चलती है जो रास्ता आसान लगता है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि भीड़ हमेशा सही रास्ते पर चलती है। अपने रास्ते खुद चुनिए, क्योंकि आपको आपसे बेहतर और कोई नहीं जानता। आज का पंचांग 10 अप्रैल 2019, दिन बुधवार, चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि दोपहर तीन बजकर छत्तीस मिनट तक विराजमान रहेगी। तत्पश्चात षष्ठी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। रोहिणी नामक नक्षत्र सुबह दस बजकर चौंतीस मिनट तक रहेगी। तत्पश्चात मृगशिरा नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगी। आज का राहु काल अर्थात अशुभ समय दोपहर बारह बजे से एक बजकर तीस मिनट तक रहेगी। आज के लिए कोई अभिजीत मुहूर्त नहीं है। अगर आज आप शुभ काम करने जा रहे हैं तो कल के लिए टाल दी। आज चंद्रमा वृषभ राशि पर दस बजकर तैंतीस मिनट तक रहेगी। तत्पश्चात मिथुन राशि पर संचार करेगी और आज सूर्य मीन राशि पर रहेंगे। मेष राशि 10 अप्रैल 2019, दिन बुधवार। आपके प्रियजन आज आपको बहुत सी खुशियां देंगे और आप उनके साथ इन खुशियों का जश्न मनाएंगे। अपने प्रियजनों के साथ किसी छोटी सी यात्रा पर जाने के लिए भी समय शुभ है। इससे आपके रिश्ते में और भी मजबूती आएगी। चंद्रमा गोचर कुंडली के दूसरे भाव में है। आपकी भावनाएं चेहरे पर साफ नजर आएगी, लिहाजा अच्छा सोचे और अच्छे की अच्छे ही काम करें। अपनी इनकम बढ़ाने के लिए आप कुछ नए काम या कोशिश कर सकते हैं। बिजनेस में जो नए ऑफर मिलेंगे उन पर विचार करें, आपको फायदा हो सकता है। किसी बिगड़े रिश्ते को सुधारने में आप सफल हो सकते हैं। रोजगार के मामलों में किसी से सलाह जरूर करें। मेष राशि वालों के लिए सावधानियां, अपनी उदारता पर कंट्रोल करें। किसी बड़े काम में किसी बड़े काम में घबराहट रहेगी, जिससे नुकसान का डर रहेगा। बुरी आदतों के कारण आपकी परेशानी बढ़ने के योग हैं। नशे से दूर रहें। कोई राज की बात भी उजागर हो सकती है, सोच समझकर बोली।
लव लाइफ की बात करें तो अच्छा आपकी किसी अजनबी के साथ डेटिंग की संभावना है। आज की डिनर डेटिंग बहुत अच्छी रहेगी। इस रिश्ते को आगे बढ़ाने की कोशिश जारी रखें। यह रिश्ता शादी का रूप ले सकता है। करियर की बात करें तो यदि आपका व्यवसाय बाहरी सौंदर्य उदाहरण, फैशन अथवा मॉडलिंग के जगत से जुड़ा है तो आज का दिन सुखद है। याद रखें, ये आज आपको सतर्क व संपर्क में रखता है, क्योंकि बहुत से ग्रह क्योंकि बहुत से ग्राहक आज आपके लिए तैयार बैठे हो सकते हैं। इस शुभ अवसर का पूरा लाभ उठाएं। सेहत की बात करें तो अगर आप विद्यार्थी हैं तो आज आप कुछ परेशान रहेंगे। आप जो अपनी पढ़ाई पर घंटों बिता रहे हैं उनका आपकी सेहत पर भी असर पड़ेगा। पढ़ते समय आप अपना मन भटकाने पढ़ते समय आप अपना मन न भटकाएं और बाद में आप महसूस करेंगे कि आपके पास सोने के लिए भी पर्याप्त समय है। बिजनेस की कोई गलती आने वाले दिनों में आपकी परेशानी बढ़ा सकती है। नए लोगों से मुलाकात या बात हो सकती है। सेहत की बात करें तो संतान की सेहत से जुड़ी टेंशन रहेगी। आपकी सेहत भी थोड़ी नरम हो सकती है। सावधान रहें। मेष राशि वालों के लिए आज का टिप्स। आज आप गणेश मंदिर जाएं और नारियल चढ़ाएं। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें। आपका दिन शुभ हो।